हाई याल और विल्कम टू शेम गेंज सो जेजे के सीजन टू के एर्थ एपिसोड से शीबुया आर्के शुरुआत होती है जो कि अभी काफी लंबी चलने वाली है और इसका हम सब को काफी बेसबरी से इंतजार भी था सो फाइनली एक लंबे इंतजार के बाद हमें कुछ आक्शन देखने को मिलेगा पिछले एपिसोड बे कर्ज यूजर्स ने हैलोवीन की रात को शीबुया स्ट्रीट के इंटरसेक्शन पर एक वेल गिराया था और सोर्सरर्स इस तिदी का जांच करने पहुँच गए थे इस पूरे ओपरेशन का मुख्य लक्ष था सादोरू गोजो अब ये दोनों एपिसोड एक्स्प्लेइन करने के लिए जब मैं बैठी रहा तो मुझा समझ नहीं आ रहा था कि कैसे अपने फीलिंग्स को शब्दों में बयान करूं कुज आई वोज आज का एक्स्प्रेशन इसी फॉर्म में रहने वाला है एपिसोड खतम हुआ और मैं पांच मिनट तक बैट के सब चीजों को कंटेंपलेट करने में लगी हुई थी के भाई हुआ क्या और आगे क्या होने वाला है सो इट वोज ओसम विद इस अब हम बक्वास करते हैं बंद एंड लेट्स रोल दा इंट्रो सो यहां पर बहुत लंबे गाप के बाद हम यूजी इटाडोरी को फॉर्म में देखते हैं वो में में और उसके छोटे भाई UUE के साथ मिशन पर आया था जहां एक और वेल गिराया गया था शीबूया मेट्रो स्टेशन में सो स्टेशन के एंट्रेंस पर खड़ी होकर में यंग इटाडोरी को बताती है कि ये दो वेल्स इसलिए गिराये गए हैं ताकि नॉन सोर्सरर्स यानि नॉर्मल लोग अंदर फसे रहें उसने अपनी कर्स टेकनीक का यूज करके एक क्रो को बहुत डीप मेट्रो तक एंट्री करवाई और देखा कि कुछ मासूम लोग मेलेवलेंट कर्स के द्वारा ट्रांस्विगर हुए पड़े थे वो प्लाट्फॉर्म्स पर घूम रहे थे तुरंत इटाडोरी का चहरा गुसे से फूलता है क्योंकि उसे पता चलता है कि पैच फेस कोई और नहीं बलकि माहीटो है जो सीजन वन में जुनपे को मार दिया था में इटाडोरी को एक फ्लोर नीचे भेज देती है जबकि ये भाई बहन दूसरे इंटरंस से जाते हैं अब यहाँ इटाडोरी का काम उस कर्स को ढूणना था जो इस बारियर को प्रोटेक्ट कर रहा है अब जब इटाडोरी नीचे जाता है तो वो एक डूलाड कर्स से टकराता है जो वहाँ स्टेशन पर एक आदमी को खा रहा होता है और यह देखके इटाडोरी का और ज्यादा खून खौलने लगता है सालों बाद फाइनली हम इटाडोरी को आक्शन में देखते हैं और वो इस कर्स ग्रास होपर के साथ में वन ओन वन फाइट करता है अब इटाडोरी की आंखों में कर्स के लिए नफरत साफ देख पाते हैं As we know he hates curses because they kill innocent humans तो Eta Dori अपने punches से ही इस curse spirit को मार गिराता है इतनी सारी power और curses का ऐसा हाल देखके में में भी चौंक जाती है कि Eta Dori कितना ज्यादा powerful है वहीं दूसरी तरफ VC Gojo platform पर जाता है जहां उसकी मुलाकात दो पुराने enemies से होती है जिनने वो पहले ही धूल चटा चुका है जोगो और हानामी लेकिन इस बार इन दोनों के साथ एक और चीज थी जिसका नाम था चोसो So ये लोग Gojo से fight लेते हैं By the way ये सब कुछ पहले से ही plan करके आये थे With the help of Gojo's old friend Suguru Ghetto जिस वजह से Gojo की कमिया इनको पहले ही पता थी और इनोंने बहुत सारे ना planning करके रखी हुई थी So he told them that Gojo is strongest when he is alone So इन लोगों का plan करा था कि train station को आम लोगों से भर दिये जाएगा और लोगों को काटते हुए Gojo के पास ये लोग आ रहे होते थे So but यहाँ पे ना VC Gojo was calm वो बहुत ही strategically play कर रहा था Maybe because Gojo नहीं कि इस fight में थोड़ी casualties तो उसको bear करनी ही पड़ेंगी और main focus उसका इन enemies को मारने पड़ था ताकि कम से कम आम लोगों को sacrifice करके वो बाकी लोगों को बचा सके Now इनका plan था domain amplification यूज करके Gojo के खिलाफ attack करना अब सवाल यह उठता है कि what does domain amplification and जोगों का main task क्या था भाई सब बताते हैं So सुनो मेरी बात बहुत ही ध्यान से Gojo की जो special ability है ना उसका नाम है infinity और वो किसी भी attack को उस तक नहीं पहुंचने देती है इसलिए domain amplification जो की माहीटों के खिलाफ म्यूटा ने पहले यूज किया था वो इसका reply है Domain amplification दो domains को एक साथ merge करने की ability रखता है जिससे target को attack के बीच में फसाया जा सकता है Although इसका output negligible है लेकिन यह target के किसी भी technique को defeat कर सकता है एक पल के अंदर पूरी योजना को समझते हुए Gojo अपने जगा बदलता है and he has to watch while Gojo mercilessly kills other humans just to show what he can बट यह सब देख के Gojo अपना blindfold उतारता है and gets ready with the fight Now here we see कि जोगो अपना plan याद करता है जिसमें ghetto ने उसे कहा था कि उसको Gojo के साथ 20 minute तक fight लेनी है साथ ही ज्यादा से ज्यादा इंसानों को उसमें trap रखना है so that Gojo अपना domain expansion ना कर पाए क्योंकि arm humans vulnerable होते हैं और Gojo ये risk कभी नहीं लेना चाहेगा because Gojo कुछ sacrifices के लिए तो मान सकता है but जब बहुत बड़ा sacrifice आ जाएगा तो Gojo is not going to do that और इसी के साथ ही episode 8 यहाँ पे खतम होता है so episode 9 शुरू होता है showing all the loved ones of Gojo speaking about Gojo कोई उसको stupid बोलता है कोई कुछ, कोई कुछ, और कोई कुछ और but end में Yuji आता है who says sensei is the strongest and that hit so hard man इस scene के just bad episode continue करता है and we see Gojo railway track पर आता है and Jogo और Hanami उस पर attack करता है but dang dude Gojo तो अपने curse power use भी नहीं कर रहा होता बस अपनी physical strength और martial art का use करके वो इन दोनों को इदोरूर दोर फैक्ता रहता है but जैसे ही Hanami Gojo के infinity barrier को break करने की कोशिश करता है न we see Gojo बड़े ही बेरहमी से अपना power increase करता हुआ Hanami को दिवार पर crush कर देता है and this is the end of Hanami we see Jogo morning for Hanami और इस point पर हमें Gojo के अंदर का पागलपन बे दिखाई देता है ये इतना बड़िया scene धाना जहां हम एक पल के लिए ये भूल जाते हैं इन में hero कौन है और villain कौन Gojo के अंदर से full villainous वाली vibes आती है now at this point Jogo and Choso the death painting curse एक desperate attempt करते हैं Hanami के death का बदला लेने के लिए Gojo पर attack करते हैं लोगों को मारते हुए Gojo पर attack करने के कोशिश करते हैं ये लोग बट Gojo अपनी infinity का use करके सब attack से बचके जोगों को ढूनता रहता है इसी बीच वी सी Yuji को एक डरी सहमी सी औरत मिलती है जो उसको बताती है कि सब लोग उसकी आँखों के सामने monster में convert हो गए और train में बैट कर चले गए तब ही we here train के आने का announcement होता है and Yuji को realize होता है कि ये सारे transfigured humans अगले station की तरफ जग्या जा रहे है जहां पे Gojo अकेले ही लड़ रहा है means more death, more chaos and more trouble for Gojo अगले scene में we see ये announcement सुन कर लोग खुश हो जाते है and उन्हें लगता है कि उन्हें बचाने के लिए लोग आ रहे हैं पर जैसे ही station पर train आके रुकती है उसके अंदर से transfigured human monsters बाहर निकलते है और साथ आता है Mahito जिसने ये सब किया था इसके उपर से Gojo के उपर के जो floor होता है न वो तूटता है और वहां फसे हुए सब लोग नीचे आके गिरते है यानि अब Gojo के लिए ये सिर्फ कुछ मासूम लोगों के जान का सवाल नहीं था बल्कि अब डेथ काउंट बहुत बढ़ गया था अल्दो इन लोगों ने सोचा था कि Gojo यहां अपनी infinity को बंद कर देगा बट उल्टा Gojo एक last desperate attempt करता है और अपना domain expansion कर देता है विदिन 299 seconds Gojo सभी 1000 transfigured humans को मार गिराता है एक बार यह सीन तो जरूर देखना बट अब Gojo फिजिकली एंद मेंटली exhaust हो चुका था तभी वी फील और Gojo रिलाइस करता है कि उसके पीछे कोई आता है Gojo मुरता है and Gojo wasn't shocked because Gojo saw कि यह कोई और नहीं बल्कि गेटो था especially because Gojo ने गेटो को जिजिक के जीरो में ही मार डाला था also because we know इन दोनों का bond कितना strong था Gojo कुछ पल के लिए past memories में चला जाता है and इसको मौका मिल जाता है Gojo को prison realm में फसाने का Gojo looks dead in his eyes and ask him who he is यहां गेटो अपना head का touch open करता है and we see a brain like something creature inside his head जो कि एक evil smile दे रहा था and we were sure कि यह गेटो नहीं है बलकि गेटो के अंदर किसी तरीके का curse घुस काया है इस brain के पास गेटो की memories भी थी जिसका use इसने Gojo को फसाने में किया था और अब से हम इसको pseudo ghetto बुलाएंगे pseudo means fake and ghetto is ghetto obviously so it's pseudo ghetto, fake ghetto so pseudo ghetto ने अब गोजो को prison realm में कैद कर दिया था जहां से गोजो एक हजार साल तक बाहर नहीं निकल सकता जब गोजो बाहर आएगा तब तक यह दुनिया ही बदल चुकी होगी इस दुनिया से इंसानों का सरवनाश हो चुका होगा क्योंकि यह लोग गोजो से कभी जीत नहीं सकते थे इसलिए इन्होंने धोके से गोजो को फसाया और इनको लगता है कि गोजो को यहां फसाने के बाद यह बहुत इजिली इस दुनिया पर मतलब अटाक कर सकते हैं इंसानों का सरवनाश कर सकते हैं और हर जगा कर्जस को फैला सकते हैं अगले सीन में हम में में और यू जी को गोजो की तरफ भागते वे देखते हैं यहां यू जी के कान में एक एरपीस से अनाउंसमेंट सुनाई देती है दाट गोजो सातुरू हाज बीन सीनल्ड नाव इसी के साथ ही एपिसोड यहीं खतम हो जाता है जिन लोगों ने मांगा पड़ी है देनो वाट विल हापन आगे बाकियों के लिए मैं बस इतना ही कहूंगे दाट डूंट वरी गोजो हजार साल तक नहीं रहने वाला है बठाँ आगे आने वाले एपिसोड में बहुत कुछ होने वाला है अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहली चीज न वो करो क्योंकि सभी अपडेट्स और एक्स्प्लेंड वीडियो आपको एवरी वीक हमारे इस चैनल पर मिलने वाली है तो विद दिस अब हम मिलेंगे इन माइन नेक्स्ट एपिसोड तब तक के लिए पाई